नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका चुनावी चक्रवात 2022 में। और वहीं बात करेंगे उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के पहले चरण का चुनाव जारी है और वहीं पश्चिमी यूपी के 11 जिलों की अट्ठावन सीटों पर 623 चुनावी मैदान में उम्मीदवार हैं। और साथ ही खास बात यह है कि वेस्ट में योगी सरकार के नौ मंत्रियों की साख भी दांव पर है और जनता इनके कामकाज से कितना खुश है और इसका फैसला 10 मार्च को आने वाले परिणाम में ही बता पाएँगे। और इससे पहले आइए जानते हैं इसी क्रम में कौन-कौन से मंत्री शामिल हैं, जहाँ पर बीजेपी के मंत्री किस सीट पर चुनाव लड़ रहे हैं। और वहीं आपको बता दें, सबसे पहले बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता रहे श्रीकांत शर्मा मथुरा शहर सीट से विधायक हैं और योगी सरकार में ऊर्जा मंत्री भी हैं। और इसके अलावा आपको बता दें कि ये जो सीट है वहां पर कांग्रेस का इसे गढ़ कहा जाता था और ये कांग्रेस का गढ़ कही जाने वाली सीट पर 2017 में उन्होंने कांग्रेस के तीन बार से लगातार विधायक प्रदीप माथुर को करीब एक लाख तैंतालीस हजार वोटों से हराकर इस सीट पर कमल खिलाया था। और बीजेपी ने एक बार फिर से मथुरा शहर सीट पर श्रीकांत शर्मा को चुनावी मैदान में उतारा है। और वहीं अगली खबर की ओर बता दें, जहाँ पर अतुल गर्ग को योगी सरकार में राज्य मंत्री चिकित्सा और स्वास्थ्य परिवार कल्याण मातृ और शिशु कल्याण अतुल गर्ग मंत्री हैं। और वहीं गाजियाबाद सीट से एक बार फिर चुनावी टाल ठोक रहे हैं। और वहीं 2017 विधानसभा चुनाव में उन्होंने बसपा के सुरेश बंसल को करारी शिकस्त दी थी और अब उन्हें अपनी सीट बरकरार रखने की चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। और इसके अलावा आपको बता दें कि लगातार इस पर बसपा का उम्मीदवार और बसपा की सीट से ही जीत होती थी, लेकिन इस बार 2017 के चुनाव में अतुल गर्ग ने बसपा के उम्मीदवार को हराकर अपनी जीत दर्ज की थी और इस बार भी गाजियाबाद सीट से अतुल गर्ग को बीजेपी ने अपना उम्मीदवार बनाया है। और वहीं आपको बता दें कि और वहीं इसके अलावा योगी सरकार में राज्य मंत्री वित्त, तकनीकी शिक्षा, चिकित्सा शिक्षा और पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के पौत्र संदीप सिंह भी अलीगढ़ की अतरौली विधानसभा से चुनावी मैदान में, जिसे कल्याण सिंह परिवार का गढ़ माना जाता है। और कल्याण सिंह इस सीट से 11 बार जीते थे, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है। और वहीं देखना होगा कि संदीप सिंह जीत के सिलसिले को दोबारा कायम रख पाते हैं या फिर कोई और दल बाजी मारता है। और इसके अलावा आपको बता दें कि संदीप सिंह को अलीगढ़ की अतरौली विधानसभा सीट से बीजेपी ने अपना उम्मीदवार उतारा है। और इसके अलावा आपको बता दें कि संदीप सिंह वित्त, तकनीकी शिक्षा और चिकित्सा शिक्षा मंत्री भी हैं।
और वहीं इसी के साथ चौधरी लक्ष्मी नारायण प्रदेश सरकार में डेयरी और पशुपालन मंत्री है और बीजेपी ने एक बार फिर उन पर दांव लगाया है और उन्होंने पहली बार उन्नीस सौ छियानवे में कांग्रेस के टिकट पर चुनाव जीता और फिर कांग्रेस में विभाजन के बाद कल्याण सिंह सरकार में मंत्री बने और 2017 2007 में उन्होंने बसपा पर जीत हासिल की और फिर 2017 में उन्होंने बीजेपी के टिकट पर जीत हासिल की। और वहीं देखना होगा कि क्या वो अपना ही रिकॉर्ड तोड़ पाते हैं और एक ही पार्टी से दो बार सीट जीत पाते हैं या नहीं। और इसके अलावा आपको बता दें कि डेयरी और पशुपालन मंत्री भी हैं चौधरी लक्ष्मी नारायण सिंह, जो कि अब मथुरा की छाता विधानसभा सीट से बीजेपी के प्रत्याशी हैं। और वहीं इसी सिलसिले में योगी सरकार में राज्य मंत्री और वहीं खाद्य प्रसंस्करण योजना कार्यक्रम कार्यान्वयन डॉक्टर गिरिराज सिंह धर्मेश को 2017 में आगरा छावनी से चुनाव जीतकर विधायक बने थे और वहीं उन्होंने बसपा के गुटियारी लाल दवेश को चुनाव में करारी शिकस्त दी थी और इस बार भी डॉक्टर जीएस धर्मेश इस सीट से चुनावी ताल ठोक रहे हैं। और वहीं देखना है कि 2022 के विधानसभा चुनाव में अपनी जीत को दोबारा जीत पाते हैं या फिर बसपा या सपा के उम्मीदवार को यहां जीत का ताज मिलेगा। और इसके अलावा आपको बता दें कि डॉक्टर धर्मेश आगरा ग्वालियर हाईवे पर अपना क्लिनिक भी चलाते हैं। और इसके अलावा आपको बता दें कि राज्य मंत्री भी हैं और खाद्य प्रसंस्करण योजना के वो राज्य मंत्री और इस बार भी डॉक्टर गिरिराज सिंह को बीजेपी ने अपना उम्मीदवार उतारा है। और वहीं इसके अलावा कपिल देव अग्रवाल प्रदेश सरकार में राज्य मंत्री है और वहीं अग्रवाल ने 2017 में मुजफ्फरनगर सदर सीट से सपा प्रत्याशी गौरव बंसल को शिकस्त दी थी, जबकि बसपा के राकेश शर्मा तीसरे स्थान पर रहे थे और बीजेपी ने इस बार भी कपिल अग्रवाल को चुनावी मैदान में उतारा। और इसके अलावा आपको बता दें कि इस सीट पर सबसे ज्यादा चार बार बीजेपी का ही कब्जा रहा है और यह सीट किसानों के आंदोलन का केंद्र भी रही है। तो मुजफ्फरनगर दंगों के मुद्दों को राजनीतिक दलों ने चुनाव प्रचार में उतारा और वहीं बीजेपी की तरफ से मुजफ्फरनगर सदर सीट पर कपिल देव अग्रवाल को बीजेपी प्रत्याशी बनाया गया। और इसके अलावा आपको बता दें कि कपिल देव अग्रवाल स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री भी हैं, जिसके बाद अब बीजेपी ने उन्हें उम्मीदवार उतारा है अपना।
वहीं इसके अलावा बीजेपी नेता अनिल वर्मा योगी सरकार में वन एवं पर्यावरण मंत्री है और पार्टी ने उन्हें एक बार फिर बीजेपी की गढ़ कही जाने वाली बुलंदशहर की शिकारपुर सीट से चुनावी मैदान में उतारा और ब्राह्मण बाहुल्य इस सीट पर 2017 में उन्होंने बसपा प्रत्याशी मुकुल उपाध्याय को हराकर बड़ी जीत दर्ज की थी और 1990 के बाद से बीजेपी ने यहां पांच बार जीत हासिल कर चुकी है। और वहीं सपा रालोद गठबंधन ने इस बार पूर्व मंत्री किरणपाल सिंह को यहां से अपना प्रत्याशी बनाया। और वहीं आपको बता दें कि बीजेपी की तरफ से अनिल शर्मा को उम्मीदवार बनाया गया और बुलंदशहर बीजेपी का गढ़ कही जाती है। और इसके अलावा आपको बता दें कि सपा और आरएलडी के गठबंधन से किरणपाल सिंह को प्रत्याशी बनाया गया, जिसके बाद अब अनिल शर्मा और किरणपाल सिंह में सीधी टक्कर देखी जा रही है। और वहीं अगली बता दें कि अगले मंत्री का जहां पर दिनेश खटीक को बीजेपी ने अपना उम्मीदवार बनाया। और वहीं आपको बता दें कि अभी लगातार हमने बताया कि आठ मंत्री कौन-कौन से थे और वहीं इसी सिलसिले में दिनेश खटीक नौवें मंत्री है, जहां पर उन्हें हस्तिनापुर सीट से बीजेपी ने अपना उम्मीदवार बनाया है। और इसके अलावा आपको बता दें कि दिनेश खटीक बीजेपी में बीजेपी के उम्मीदवार बनाए गए और इसके अलावा वो राज्य मंत्री भी हैं, जिसके बाद बीजेपी ने उन्हें हस्तिनापुर सीट से दोबारा बीजेपी का उम्मीदवार बनाया है। और इसी के साथ प्रदेश सरकार में गन्ना मंत्री और बीजेपी के फायर ब्रांड नेताओं में गिने जाने वाले सुरेश राणा शामली की थाना भवन सीट से उम्मीदवार हैं। और वहीं आपको बता दें कि 2012 में उन्होंने दो सौ पैंसठ मतों के मामूली अंतर से सीट जीती थी और वहीं 2017 में उनका अंतर बढ़कर 16,000 से अधिक वोट हो गया, जब उन्होंने बसपा के अब्दुल वारिस खान को पटखनी दी थी, जिसके बाद वो योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री बने थे। और इसके अलावा आपको बता दें कि राणा का नाम मुजफ्फरनगर दंगे में भी आया था, हालांकि इसमें वो आरोप मुक्त हो चुके हैं। तो इसके अलावा आपको बता दें कि शामली भवन सीट से सुरेश राणा को बीजेपी ने अपना उम्मीदवार बनाया। और इसके अलावा आपको बता दें कि योगी सरकार में वो गन्ना मंत्री भी हैं। और वहीं यूपी की 11 जिलों की अट्ठावनवें सीट पर चुनाव जारी है और इसी सिलसिले में आगरा जिले की एतमादपुर, आगरा छावनी, आगरा दक्षिण, आगरा उत्तर और आगरा ग्रामीण, फतेहपुर सीकरी और खेड़ागढ़, फतेहाबाद और बाह विधानसभा में मतदान जारी है और इन नौ सीटों पर करीब 107 प्रत्याशी मैदान में है। और वहीं बात की जाए मथुरा की, तो मथुरा जिले में छाता मांथ, गोवर्धन, मथुरा और बलदेव विधानसभा के लिए भी मतदान अभी जारी है और मथुरा की सभी सीटों पर करीब पचपन प्रत्याशियों के बीच मुकाबला है और लोकतंत्र के महापर्व में अब मतदाताओं की बारी है और अपनी जिम्मेदारी निभाने की कि किसे वो अपनी सरकार बनाने के लिए मौका देते हैं। और वहीं आज का दिन आपके अगले पांच साल का भविष्य सुनिश्चित करेगा और ये अहम दिन है और शहर के विकास के लिए इसलिए पूरी जिम्मेदारी और पूरे उत्साह से अपने मतदान केंद्र पर जाकर वोट जरूर करें। और वहीं स्वास्थ्य लोकतंत्र के लिए बेहद जरूरी है कि आप किसी के बहकावे में आकर बिना वोट डालें और बिना किसी के बहकावे में आए अपना मत का प्रयोग करें। और वहीं अलीगढ़ के अतरौली विधानसभा के गांव मडोली में स्वर्गीय कल्याण सिंह जी के बेटे और सांसद राजवीर सिंह उर्फ राजू भैया और उनकी पत्नी और बेटे ने मतदान किया है। और वहीं आपको बता दें कि लगातार मतदान किया जा रहा है और कई बड़े मंत्री भी अपना मतदान कर रहे हैं। और इसी सिलसिले में आपको बता दें कि कल्याण सिंह के भाई और राजू, जिनका नाम राजू भैया के नाम से जाना जाता है, और उनकी पत्नी और वहीं बहू ने भी अपना मतदान का प्रयोग किया है। विधानसभा चुनाव आज जारी है और वहीं आपको बता दें कि पहले चरण में मतदान सुबह सात बजे से ही शुरू हो चुका है, जहां सुबह से ही लोगों में मतदान को लेकर जागरूकता और उत्साह के रूप में देखा जा रहा है। और वहीं मुस्लिम समुदाय भी सुबह की नमाज पढ़ने के बाद मतदान के लिए निकल गए थे और वहीं मतदान के लिए लोगों की काफी भीड़ भी नजर आ रही है। इसके अलावा आपको बता दें कि कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का भी पूरी तरह से पोलिंग बूथ पर पालन किया जा रहा है। और इसी सिलसिले में अलीगढ़ जिले की सात विधानसभा है, जहां पर सातों विधानसभा क्षेत्रों में मतदान जारी है। और वहीं अलीगढ़ जिले की सातों विधानसभा क्षेत्रों में मतदान के लिए करीब तीन हजार एक सौ चौंतीस पोलिंग बूथ बनाए गए हैं और मतदान के दौरान पोलिंग बूथों पर कोरोना संक्रमण देखते हुए कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल पालन कराते हुए मतदान कराया जाएगा। और वहीं आपको बता दें कि मतदाताओं को मतदान के लिए एक दस्ताना उपलब्ध भी कराया गया और वहीं कोरोना से पीड़ित और उसके लक्षण वाले मतदाताओं को आखिरी घंटे में मतदान करने का मौका मिलेगा। और वहीं जिला निर्वाचन अधिकारी सेल्वा कुमार जी के अनुसार विधानसभा चुनाव में जिन मतदाताओं के पास मतदाता फोटो पहचान पत्र उपलब्ध नहीं है, वो वैकल्पिक दस्तावेजों के जरिए अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकते हैं। और इसके अलावा चुनाव आयोग ने इसके लिए विकल्प भी जारी किए। जो मतदाता अपना फोटो पहचान पत्र प्रस्तुत नहीं कर पाते तो वो Aadhaar card, MNREGA job card, bank डाकघर से जारी की गई फोटोयुक्त पासबुक, श्रम मंत्रालय की योजना के तहत जारी स्वास्थ्य बीमा smart card, driving licence, PAN card, photo युक्त पेंशन दस्तावेज, केंद्र और राज्य सरकार के लोक उपकरण पहचान पत्र जैसी दस्तावेज विकल्पों में एक कोई एक प्रस्तुत कर अपना मतदान कर सकते हैं। और वहीं यूपी में पहले चरण का चुनाव जारी है और इसी सिलसिले में अलीगढ़ में घने कोहरे के बीच भी जिले में मतदान सात बजे से ही शुरू हो गया था और वहीं मतदान केंद्र पर धीरे धीरे करके मतदाता पहुंचे और वहीं मतदान को लेकर जिला प्रशासन ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम भी किए हुए थे। और वहीं आपको बता दें कि जिले की सात विधानसभा सीटों पर साठ प्रत्याशियों का भाग्य ईवीएम मशीन में आज बंद हो जाएगा, जिसका रिजल्ट दस मार्च को सामने आएगा। और वहीं आपको बता दें कि लगातार मतदान जारी है और इसके इसी सिलसिले में सुरक्षा के भी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। और वहीं अतरौली विधानसभा के गांव मंडोली में पूर्व मुख्यमंत्री यूपी प्रदेश स्वर्गीय कल्याण सिंह जी की पत्नी रामवती सिंह ने भी अपना मतदान किया और इसी सिलसिले में लगातार चुनाव में मतदान जारी है। और वहीं आपको बता दें कि लगातार वोटिंग जारी है। और वहीं अनूप शहर की बूथ नंबर 421 पर दो बार ईवीएम मशीन खराब होने का मामला सामने आया है और करीब ढाई घंटे से मशीन खराब होने के कारण मतदाताओं में आक्रोश भी देखने को मिल रहा है और वहीं वोटरों की लंबी लाइन भी लग गई है। और वहीं इसके अलावा आपको बता दें कि लगातार वोटिंग को लेकर लोग जागरूक हैं और इसी सिलसिले में वोटिंग करने लोग आ भी रहे हैं और इसी सिलसिले में 421 ईवीएम पर खराबी देखी गई, जिसके बाद वहां पर वोटरों की लंबी लंबी कतारें लग गई। इसके बाद दो बार ईवीएम मशीन खराब होने की जानकारी सामने आई, जिसके बाद वहां पर मतदाताओं को काफी परेशानियां भी हो रही है, जिसको लेकर मतदाताओं में काफी आक्रोश भी देखने को लगा। और वहीं अनूपशहर की बूथ नंबर 421 का यह मामला है, जहां पर दो बार ईवीएम मशीन खराब होने की सूचना सामने आई, जिसके बाद मतदाताओं में काफी आक्रोश भी देखने को मिला। इसके अलावा आपको बता दें कि अधिकारी लगातार चुनाव को सफल बनाने के लिए हर प्रयास कर रहे हैं, लेकिन तकनीकी खराबियों के चलते दो बार ईवीएम मशीन खराब हो गई, जिसके बाद वोटरों की लंबी कतारें भी देखने को मिली है।
यहाँ दो घंटे से हम लोग लाइन में लगे हुए हैं बार बार मशीनें ख़राब हो रही हैं, बदली जा रही हैं, लेकिन कोई वोट पड़ नहीं रही है।
ये बूथ नंबर कौन सा है?
चार सौ इक्कीस।
तो सुबह सात बजे से अभी मतदान यहाँ पर शुरू नहीं हो पाया है मशीन खराब होने की वजह से। आप लोग लाइन में लगे।
और वहीं बुलंदशहर में बारात में जाने से पहले दूल्हे ने मतदान स्थल पर पहुंचकर अपना मतदान किया और वहीं कॉलोनी के लोगों के साथ बुलेट मोटरसाइकिल पर घोड़ी चढ़ की रस्म पूरी करने के बाद चार खंबा स्थित मतदान केंद्र पर पहुंचकर दूल्हा बलराम ने अपना वोट किया। और वहीं आपको बता दें कि यह अनोखा मामला सामने आया, जहां पर एक जिसकी शादी थी और उसने अपना वोट मतदान केंद्र पर जाकर किया। और इसके अलावा आपको बता दें कि शादी में जाने से पहले दूल्हे ने अपना वोट डाला है।
ए भैया की तस्वीर मेरा ले लो फ़ोटो।
कहाँ आपकी बारात जा रही है? कितने बजे आपने मतदान किया है?
अभी कराए साढ़े नौ बजे करीब।
तो पहले से ही प्लान बना रखा था या अचानक आपको याद आया?
दो महीने पहले प्लान बनना था सर।
बारात
बीजेपी का कार्य करता हूँ।
तो आपका मतलब प्लान था कि बारात से जाने से पहले?
आज ही डाल के जाऊँगा वोट, उसके बाद बारात चढ़ेगी।
और वहीं यूपी चुनाव को लेकर हर पल की खबर हम आपके सामने ले लेके आ रहे हैं, लेकिन इसी सिलसिले में अब पंजाब विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी के लिए अरविंद केजरीवाल की पत्नी और बेटी भी प्रचार करेंगी। और इसके अलावा मिली जानकारी के मुताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल और बेटी हर्षिता पंजाब जाएंगी और वहीं दोनों आप उम्मीदवार और उनके सीएम फेस भगवंत मान के लिए प्रचार करेंगे। और इसके अलावा आपको बता दें कि 11 फरवरी को भगवंत मान की जनसभा होनी है और इसमें केजरीवाल की पत्नी महिलाओं से संवाद करती हुई नजर आएंगी। और वहीं चुनाव की खबरों को अपडेट के लिए और चुनावी में चुनाव में क्या-क्या कुछ हो रहा है और ऐसी अपडेट के लिए आप देखते रहिए Aaryaa News.